Hello friends, welcome to Roshan Ki class YouTube channel. आप सभी का आज के इस करंट अफेयर की वीडियो में एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। आज हम देखेंगे इस वीडियो में 26 मार्च 2021 के टॉप करंट अफेयर्स। तो पूरी वीडियो ध्यान से देखिएगा दोस्तों, क्योंकि अगर आप लोग आने वाले एग्जाम्स की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो आप लोगों को करंट अफेयर जरूर यहाँ पे प्रिपेयर करके जाना होगा, क्योंकि हर एग्जाम में अगर जहाँ पे जी के जी एस के क्वेश्चन आते हैं वहाँ पे आपके लगभग आठ से दस क्वेश्चन करंट अफेयर से हर एग्जाम में पूछे जाते हैं। तो पूरी वीडियो देखिएगा। रेगुलर बेसिस पे मैं यहाँ पे टॉप करंट अफेयर्स की वीडियो दिखाता हूँ विद एक्स्ट्रा फैक्ट्स, यानी उसके रिलेटेड जितने भी फैक्ट्स होते हैं वो दिखाने की यहाँ पे कोशिश करता हूँ, जिससे आप लोग अगर एक क्वेश्चन देखें तो उससे रिलेटेड जो भी चीज़ें हों वो आपको तैयार हो जाएँ। तो अगर वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करिएगा और रेगुलर बेसिस पे करंट अफेयर की वीडियो मॉर्निंग में देखने के लिए रोशन की क्लास यूट्यूब चैनल से जुड़ने के लिए नीचे लाल कलर का सब्सक्राइब बटन उस पर क्लिक करके सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही साथ बेल आइकन आएगा उसको दबाना मत भूलिएगा, क्योंकि यहाँ पे मैं रेगुलर बेसिस पे सिर्फ करंट अफेयर की वीडियो नहीं डालता। इसके अलावा मैं यहाँ पे अब RRB ग्रुप डी और बाकी जितने भी एग्जाम आ रहे हैं उनकी प्रिपरेशन भी स्टार्ट करने वाला हूँ। तो उसके लिए आप रोशन की क्लास यूट्यूब चैनल से जुड़ जाइए, सब्सक्राइब कर लीजिए। तो चलते हैं अब पहले क्वेश्चन के ऊपर। यहाँ पे देख लीजिए, फर्स्ट क्वेश्चन है, वरिष्ठ साहित्यकार शरद पगारे की को किस उपन्यास के लिए वर्ष 2020 का व्यास सम्मान दिया गया? तो सबसे पहले यहाँ पे देखते हैं कि व्यास सम्मान किसको दिया गया, शरद पगारे जी को 2020 का। और इनके उपन्यास का नाम पूछा गया है यहाँ, तो इनके उपन्यास का नाम है पाटलिपुत्र की साम्राज्ञी। पाटलिपुत्र की साम्राज्ञी, इस उपन्यास के लिए इनको 2020 का व्यास सम्मान दिया गया है। किसको दिया गया है? शरद पगारे जी को। इस चीज़ को आप याद कर लीजिएगा। और ये पीडीएफ अगर आप लोगों को चाहिए फ्री में तो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाइएगा, वहाँ पे लिंक है, उस पर क्लिक करके डाउनलोड कर लीजिएगा। अगला पॉइंट है, यहाँ पे देख सकते हैं आप, यह उपन्यास सम्राट अशोक की माँ धर्मा पर केंद्रित है। या यहाँ पे देख लीजिए, आपका एक क्वेश्चन और तैयार हो गया कि सबसे पहले कि सम्राट अशोक की माँ के बारे में अगर पूछता है तो उनका नाम था धर्मा। शरद पगारे का जन्म 5 जुलाई 1931 के में मध्य प्रदेश में खांडवा जिले में यहाँ पे हुआ है। मध्य प्रदेश में हुआ है इनका जन्म खांडवा जिले में। व्यास सम्मान की शुरुआत उन्नीस सौ इक्यानवे में के के बिरला फाउंडेशन द्वारा किया गया। तो यहाँ पे देख लीजिए, इतनी अच्छी अच्छी इन्फॉर्मेशन आप लोगों को दे रहा हूँ। तो यहाँ पे आप इस चीज़ को याद करने की कोशिश करिएगा कि अगर व्यास सम्मान पूछा जाए कब से शुरू हुआ तो उन्नीस सौ इक्यानवे से शुरू हुआ। किसके द्वारा शुरू किया गया? तो के के बिरला फाउंडेशन के द्वारा शुरू किया गया। यह सम्मान किसी भारतीय लेखक को पिछले दस वर्ष के भीतर प्रकाशित उसकी उत्कृष्ट कृति को मिलता है। 2019 के लिए व्यास सम्मान किसको मिला था? 2019 के लिए जो व्यास सम्मान दिया गया था उनका नाम था नासिरा शर्मा। उपन्यास था इनका कागज की नाव। इस उपन्यास के लिए इनको 2019 का व्यास सम्मान दिया गया था। देखते हैं दूसरा क्वेश्चन, भारतीय तटरक्षक ने तटीय सुरक्षा को मजबूत करने के लिए किस जहाज को कमीशन किया? तो हाल ही में आईएनएस वज्र को यहाँ पे कमीशन किया गया, यानी कि अपने बेड़े में जोड़ा गया, यानी कि समुद्री जो सुरक्षा के बेड़े में आईएनएस वज्र को हाल ही में अपने बेड़े में शामिल किया गया। यह भारतीय तट तटरक्षक का छठवां ऑफशोर पेट्रोलिंग शिप होगा, जो समुद्री सुरक्षा को लेकर को मजबूती प्रदान करेगा। जो पेट्रोलिंग जैसे करती हैं जो शिप, उस टाइप की ये शिप है। यहाँ पे पूछ सकता है कि आईएनएस आईएनएस वज्र किस प्रकार का शिप है यहाँ पे, तो यहाँ पे ऑफशोर पेट्रोलिंग शिप है ये, यानी कि जो समुद्र के पेट्रोलिंग करते हैं, उसकी सुरक्षा की देखरेख करते हैं, उस टाइप की ये शिप है। इस जहाज को चेन्नई के जनरल चेन्नई में जनरल विपिन रावत के द्वारा कमीशन किया गया, जो वर्तमान में डिफेंस स्टाफ के प्रमुख हैं। अगर यहाँ पे आपसे पूछता है कि चीफ डिफेंस स्टाफ स्टाफ कौन है, तो विपिन जनरल विपिन रावत जी हैं। इसको कब शामिल किया गया? 24 मार्च 2021 को। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं दोस्तों। हाल ही में भारत के किन दो क्षेत्रों को टीबी मुक्त घोषित क्षेत्र घोषित कर दिया गया? तो भारत के दो ऐसे क्षेत्र हैं जिनको टीबी मुक्त घोषित किया गया हाल ही में। पहले का नाम है लक्षद्वीप और दूसरे का नाम है जम्मू कश्मीर का बडगाम जिला है जो, उसको यहाँ पे टीबी मुक्त यहाँ पे घोषित किया गया है। विश्व टीबी दिवस आपको मैंने कल की वीडियो में बताया था, विश्व टीबी दिवस हर साल 24 मार्च को मनाया जाता है। यहाँ पे किसके उपलक्ष्य में मनाया जाता है? विश्व टीबी दिवस जो 24 मार्च को मनाया गया उसके उपलक्ष्य में केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री डॉक्टर हर्षवर्धन यह इसके द्वारा यह बताया गया। स्टेट हेल्थ मिनिस्टर कौन है? अश्विनी चौबे जी हैं। लक्षद्वीप की राजधानी कवरत्ती और उपराज्यपाल वहाँ पे हैं, क्योंकि ये आपका जान रहे जान रहे हैं कि यूनियन टेरिटरी है, तो यहाँ पे उपराज्यपाल होते हैं, लेफ्टिनेंट गवर्नर होते हैं, इनका नाम है तमिलिसाई सौंदरराजन। ठीक है, जम्मू कश्मीर भी आपका पता चल गया होगा आपको कि अब यूनियन टेरिटरी बन चुका है। तो जम्मू कश्मीर की जो राजधानी है वो ठंडियों में जम्मू है और गर्मियों में श्रीनगर है। ठंडियों में जम्मू इसलिए है कि जो श्रीनगर का एरिया होता है वहाँ पे बर्फ़ काफ़ी ज़्यादा जम जाती है, जिसकी वजह से उनको अपनी राजधानी बदलनी पड़ती है। ठंडियों में जम्मू करनी पड़ती है और गर्मियों में उनकी जो राजधानी होती है वो श्रीनगर हो जाती है। उपराज्यपाल अगर पूछा जाए जम्मू कश्मीर के तो मनोज सिन्हा जी हैं। चौथा क्वेश्चन है यहाँ पे, इंडियन प्रीमियर लीग यानी कि आईपीएल, आप सभी को पता होगा आईपीएल 2021 के लिए आधिकारिक भागीदारी कौन होगा, यानी कि उसको स्पॉन्सर जो होता है, स्पॉन्सरशिप वो कौन कर रहा है। तो यहाँ पे न्यू टाटा सफारी जो आपकी गाड़ी है फोर व्हीलर टाटा की, वो यहाँ पे उसको स्पॉन्सर कर रही है। आधिकारिक भागीदारी यहाँ पे ली है न्यू टाटा सफारी ने 2021 के आईपीएल के लिए। आईपीएल की शुरुआत कब हो रही है? आईपीएल 9 अप्रैल 2021 से प्रारंभ होगा और 30 मई 2021 को समाप्त होगा। तो हाल ही में अब कुछ दिनों बाद आईपीएल आपका शुरू होने वाला है 9 अप्रैल से और ये चलेगा आपका 30 मई तक। पहला मैच 9 अप्रैल 2021 को मुंबई इंडियंस और रॉयल रॉयल चैलेंजर बेंगलोर के बीच खेला जाएगा, यानी कि आरसीबी और एमआई यानी कि मुंबई इंडियंस के बीच 9 अप्रैल को पहला मैच खेला जाएगा।
आईपीएल का ये कौन सा संस्करण पूछ सकता है, क्योंकि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है ये। आईपीएल के अगर संस्करण के बारे में पूछता है तो 2021 का जो आईपीएल है वो चौदहवां संस्करण है। प्रथम संस्करण कब हुआ था? 2008 में हुआ था, जब भारत 2007 में ट्वेंटी ट्वेंटी का वर्ल्ड कप जीती थी, उसके अगले साल से ये स्टार्ट हुआ था। प्रथम संस्करण 2008 में आयोजित किया गया था। सबसे अधिक बार कौन जीती है अभी तक आईपीएल? मुंबई इंडियंस पाँच बार। चेन्नई सुपर किंग अगर पूछता है कितनी बार जीती है तो तीन बार। हाल ही में अगला क्वेश्चन है, हाल ही में भारतीय मौसम विभाग के जलवायु डेटा सेवा पोर्टल का उद्घाटन किसके द्वारा किया गया? तो यहाँ पे इस इस पोर्टल का उद्घाटन डॉक्टर एम राजीवन के द्वारा किया गया है, जो कि हैं आपके पृथ्वी विज्ञान मंत्रालय के सेक्रेटरी, ये हैं राज डॉक्टर एम राजीवन। यह पोर्टल विश्व मौसम विज्ञान दिवस के अवसर पर लॉन्च किया गया, जो प्रत्येक वर्ष तेईस मार्च को मनाया जाता है। भारतीय मौसम विभाग यानी कि इंडियन मेट्रोलॉजिकल डिपार्टमेंट, इसकी स्थापना की गई थी अठारह सौ पचहत्तर ईस्वी में। मुख्यालय है नई दिल्ली में और प्रमुख हैं इसमें इंडियन मेट्रोलॉजिकल डिपार्टमेंट के डॉक्टर एम महापात्रा। यह विभाग पृथ्वी विज्ञान मंत्रालय के अंतर्गत आता है। केंद्रीय मंत्री हैं इस समय आपके पृथ्वी विज्ञान मंत्रालय के डॉक्टर हर्षवर्धन। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका छठवां क्वेश्चन फ्रेंड्स, खेल मंत्रालय ने भारतीय शैली के किस खेल संघ को राष्ट्रीय खेल महासंघ के रूप में मान्यता दी है? तो यहाँ पे भारतीय शैली के भारतीय कुश्ती संघ यानी कि Indian style wrestling association of India को यहाँ पे भारतीय शैली के या जानी यहाँ पे जो राष्ट्रीय खेल महासंघ के रूप में मान्यता दी गई है, Indian style wrestling association of India को दी गई है। इसकी स्थापना की गई थी उन्नीस सौ अट्ठावन को। यहाँ पे इसका फुल फॉर्म देख लीजिए, इसका शॉर्ट फॉर्म है I S W A I यानी कि Indian style wrestling association of India. इससे जुड़े यहाँ पे इंपॉर्टेंट फैक्ट्स भी देख लेते हैं फ्रेंड्स। अब इस संस्था को सरकार से धन और समर्थन प्राप्त करने के लिए और योग्य बनाया बन जाएगा। ये जो संस्था है आपकी Indian style wrestling association of India, इसको अब धन जो मिलेगा और समर्थन जो मिलेगा सरकार से वो और उस अच्छी तरीके से उसको प्राप्त हो सकेगा। भारतीय शैली की कुश्ती एक पारंपरिक स्वदेशी खेल है जो मुख्य रूप से कीचड़ या मिट्टी पर खेली जाती है। आपने देखा होगा कुश्तियों वाली मूवियों में कि ये मिट्टी का अखाड़ा बनाया जाता है, उसके अंदर ये कुश्ती खेली जाती है। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं दोस्तों, सातवें क्वेश्चन की तरफ। हाल ही में जी वी रामकृष्णन का निधन हो गया, वह किस बोर्ड के अध्यक्ष रह चुके थे? तो जी वी रामाकृष्णन आपके भारतीय प्रतिभूति और विनिमय बोर्ड यानी कि सेबी, जिसको कहते हैं securities and exchange board of India, भारतीय प्रतिभूति और विनिमय बोर्ड यानी कि सेबी के, ये आपको बता दूं कि जी वी रामाकृष्णन सेबी के अध्यक्ष रह चुके थे, जिनका अभी हाल ही में निधन हो गया है। सेबी के बारे में अगर पूछता है कि सेबी की स्थापना कब हुई, तो सेबी की स्थापना हुई थी 12 अप्रैल उन्नीस सौ बानवे को। इसका मुख्यालय है मुंबई में और अध्यक्ष हैं प्रेजेंट टाइम में सेबी के अजय त्यागी जी। ये सारी चीज़ें आप ध्यान से देखिएगा। सेबी का उद्देश्य क्या था, सेबी को क्यों बनाया गया था? सेबी का उद्देश्य भारतीय स्टॉक निवेशकों के हितों का संरक्षण, जो आप शेयर मार्केट में पैसे लगाते हैं वो सही तरीके से लगे, उनकी सुरक्षा के लिए यहाँ पे सेबी का गठन किया गया था बारह अप्रैल उन्नीस सौ बानवे को।
प्रतिभूति बाजार के विकास तथा नियमन को परिवर्तित करना इसका काम है। अगला क्वेश्चन है, भारत के किस पैरामिलिट्री फोर्स की स्थापना चरण लेवी के नाम से की गई है? चहर लेवी के नाम से किस पैरामिलिट्री फोर्स की स्थापना की गई है? तो असम राइफल्स की जो स्थापना की गई है वो पैरामिलिट्री जो फोर्सेस है उसकी स्थापना यहाँ पे की गई किस नाम से? चहर लेवी। ठीक है, यह भारत की सबसे पुरानी पैरामिलिट्री फोर्स है जिसकी स्थापना 1835 में चहर लेवी के नाम से की गई थी। उसी को बाद में असम राइफल के नाम का नाम दे दिया गया। 1917 में इसका नाम बदलकर असम राइफल रख दिया गया। तो कब इसका नाम बदला गया? 1917 को। 24 मार्च को असम राइफल का एक स्थापना दिवस था। जो 24 मार्च अभी बीता है दो दिन पहले, उस दिन असम राइफल्स का एक स्थापना दिवस था। इसे friend friends of North East Peoples भी कहा जाता है। जो आपका असम राइफल्स है, आपको पता है असम नॉर्थ ईस्ट में है, तो friends of North East Peoples के नाम से इसको जाना जाता है। अगर असम के बारे में पूछा जाए यहाँ पे कि असम के मुख्यमंत्री कौन है, तो सर्वानंद सोनोवाल जी हैं और राज्यपाल हैं जगदीप जगदीश मुखी असम के। नाइन्थ नंबर का क्वेश्चन है, नौवें नंबर का क्वेश्चन है, किस राज्य ने मुख्यमंत्री देवदर्शन योजना की घोषणा की? तो मुख्यमंत्री देवदर्शन की घोषणा यहाँ पे की है गोवा राज्य ने। तो यहाँ पे देख लीजिएगा, इसके बारे में इंपॉर्टेंट फैक्ट्स देख लेते हैं। हाल ही में गोवा सरकार ने वित्त वर्ष 2021-22 में मुख्यमंत्री देवदर्शन योजना की घोषणा की है। इसके लिए बजट में 2.5 करोड़ रुपए आवंटित किए गए हैं। इस योजना के तहत वरिष्ठ नागरिकों को तीर्थ स्थलों की यात्रा की सुविधा उपलब्ध कराई जाएगी। वरिष्ठ नागरिकों को उनकी पसंद के तीर्थ स्थानों तक पहुंचाने के लिए गोवा सरकार आईआरसीटीसी के साथ करार भी किया जाएगा। उसके साथ आईआरसीटीसी जो है आपका इंडियन रेलवे की जो सर्विस सर्विस प्रोवाइड करती है, वो उसके साथ गोवा जो सरकार है उसने जो वरिष्ठ नागरिकों को उनके पसंद के अनुसार जो तीर्थ स्थल पे वो जाना चाहते हैं आईआरसीटीसी के साथ, उसके लिए यहाँ पे गोवा सरकार ने एक यहाँ पे हस्ताक्षर किया है सम, समझौते पे। और यहाँ पे देख लीजिए मुख्यमंत्री कौन है गोवा के, प्रमोद सावंत जी हैं। राज्यपाल कौन है, बी एस कोश्यारी जी हैं। दस नंबर का क्वेश्चन है, किस देश के रक्षा मंत्री 25 मार्च से 27 मार्च तक तीन दिवसीय भारत यात्रा पर आए हैं? तो यहाँ पे है दक्षिण कोरिया। यहाँ पे आप कंफ्यूज मत होइएगा, यहाँ पे अमेरिका नहीं होगा, यहाँ पे है दक्षिण अमेरिका के इससे पहले आए थे। 25 मार्च से 27 मार्च तक आए हैं तीन दिवसीय यात्रा पर दक्षिण कोरिया के रक्षा मंत्री, जिनका नाम है सुह बुक, सुह बुक। ठीक है, प्रधानमंत्री अगर पूछता है दक्षिण कोरिया के कौन है, तो चुंग सी क्यून है। इन लोगों का नाम जान ही रहे हैं आप लोग किस तरीके से होता है, चुंग सी क्यून। और राष्ट्रपति हैं मून जे इन। राजधानी क्या है दक्षिण कोरिया की? दक्षिण कोरिया की राजधानी है सियोल। ठीक, क्या है इससे इंपॉर्टेंट फैक्ट्स देख लेते हैं। यात्रा के दौरान सुह आज 26 मार्च को अपने भारतीय समकक्ष राजनाथ सिंह से मिलेंगे। यानी कि राजनाथ सिंह जो आपको पता है कि भारत के रक्षा मंत्री हैं, तो जो दक्षिण कोरिया के आपके रक्षा मंत्री आए हैं वो आज 26 मार्च को उनसे मुलाकात होगी दोनों लोगों की। 27 मार्च को भारतीय सेना प्रमुख जनरल मनोज मुकुंद नरवाने के साथ आगरा का दौरा करेंगे ये, जहां सेना के पैरा पैराट्रूप्स हवाई जहाज का प्रदर्शन करेगा। जहां पे आप ये जाएंगे, कल जाएंगे 27 मार्च को, कहाँ जाएंगे? ये जाएंगे आपके आगरा। किसके साथ जाएंगे? जो हमारे सेना प्रमुख हैं जनरल मनोज मुकुंद नरवाने, उनके साथ जाएंगे। वहाँ पे क्या देखेंगे? सेना के पैराट्रूप्स की जो हवाई प्रदर्शन करेंगे उनकी यहाँ पे उस चीज़ को ये देखेंगे। तो दोस्तों आज के लिए आज की वीडियो में इतना ही, लेकिन एक क्वेश्चन आप लोगों के लिए है जिसका आंसर आप लोगों को देना है। आज का प्रश्न है यहाँ पे, किस देश में विश्व की सबसे लंबी नहर है? तो आपको बताना है, यहाँ पे चार ऑप्शन है, आपको बताना है कि विश्व की सबसे लंबी नहर किस देश में है। इस चीज़ का आंसर आपको कमेंट में करना है, इसका आंसर मैं कल कमेंट बॉक्स में दे दूंगा। तो फ्रेंड्स मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम।